उंदेल खंड उत्तर पदेश के महान सूफी हजरत बाबा हकीम निजामी रहमतुला अले कमरिया शरीप मौदहा के 61 उर्स मुबारत मौके पर उनके चाहने वालों में शामिल महिलाओं के द्वारा दिन शुकरवार को आम लंगर आउजित किया गया जिसमें बाबा के चाहने वालों और अकीदत मंदों ने भारी संख्या में शिर्कत फर्माई जुमा का दिन होने की वज़र से जुमा की नमाज के बाबा के चाहने वालों की भीड आम लंगर में उमर पड़ी आयश्कों के द्वारा सभी के लिए भरकूर इंतजाम किया गया था साथ ही महिलाओं के लिए अलग से विशेश विवस्था बनाई गई थी आयश्कों ने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि बाबा के उर्षन में देश विदेश से लोग आते हैं और उनके फैजान से माला माल हो जाते हैं इसी सिलसिले को जारी रखते हुए लगातार पंद्रवे वर्ष भी बाबा के मिरूदों और चाहने वाली महिलाओं ने आम लंगर का इहत्माम किया इस प्रोग्राम में शामिल होका ट्विन सिटी के लोग फजयाब हुए जो मौदा के आगे रहते थे ये उनी के नाम का लंगर है हम लोगोंने इस लंगर को 2009 से स्टार्ट किया था मेरे छोटे भाई ने इमरान शिद्दी की ने और वो 12 साल कर पाया था और उसकी दैथ हो गई 2013 में वो खतम हो गया तो इसलिए आज हम लोग को यह 15 साल कंप्लीट हो गया है इस लंगर के बहुत अच्छा सब लोगी सपोर्ट करते हैं इस लंगर के लिए जहां जहां तक खबर जाती है सब लोग सपोर्ट करते हैं और सब लोग इस लंगर में सामिल होते हैं इसका मक्स पूरा हो जाता था और आज उनी के दौाओं से हम लोग यहां तक पहुंचे हैं। पूरे बारगाओं के लोग हमारे उनकी बहुत ज्यादा इज्दत करते हैं और बहुत बड़ा मरतबा है उनका और हमारे यहां की बहुत जिन्दा वाली है वो हमारे सामिल हो जाता है नके साथ में वही व्यात div करता है अच्छा लंगर होता है उसके वज़े से इन लोग को हमें सही करते हैं, हम लोग भी सामिल हो जाते हैं, इनके साथ में बस होए है हमारा